बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जिसकी वेवलेंथ है 3500 एंगस्ट्रॉम और वो एक मेटल सरफेस पे आप फॉल कराते हो तो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो इमिट होते हैं और उन इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी कितनी है? 1.91 point nine one into ten power five joule per mole, ठीक है, पर मोल में दी है आपको काइनेटिक एनर्जी और आपको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी निकालनी है टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ये कौन सा इफेक्ट हो रहा है? ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है जिसमें फोटोन जब स्ट्राइक करता है मेटल सरफेस को तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो जाते हैं, इसको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं ना। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? एच न्यू, मतलब टोटल एनर्जी जितनी फॉल हो रही है, एच न्यू है ना उसकी वैल्यू, और एच न्यू नॉट क्या है? थ्रेशोल्ड एनर्जी, कितनी एनर्जी चाहिए उस इलेक्ट्रॉन को इमिट करने के लिए उस सरफेस में से, प्लस बाकी जो एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी के रूप में लेके इलेक्ट्रॉन इमिट हो जाता है। आपको काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू दी हुई है, आपको लैम्डा की वैल्यू दी हुई है, टोटल है 3500 एंगस्ट्रॉम, इसको मीटर में चेंज किया तो जितना लैम्डा है उसके अकॉर्डिंग आप एनर्जी निकाल लेते हो, भाई आप टोटल एनर्जी कितनी फॉल करा रहे हो, तो H nu is equal to S C upon lambda, ये फार्मूला है ना, into N naught, N naught क्या है? टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, तो फोटोन का नंबर है। अब आपने इसमें पुट करी वैल्यूज, प्लैंक्स का constant into velocity of light upon 3500 into ten power minus ten metre lambda की वैल्यू इंटू एवोगाड्रो नंबर। इससे आपको निकल के आई टोटल एनर्जी, कौन सी जो आप फॉल करा रहे हो, एच न्यू की वैल्यू निकल आई, के ई आपको दे ही रखी है पर मोल में, तो अब आप एच एच न्यू नॉट निकाल लो, मतलब थ्रेशोल्ड एनर्जी कितनी रिक्वायर्ड है, वो आपकी निकल के आई इतनी पर mole, 1.5 into ten power five joules per mole. अब हमें तो ये नहीं पूछी, हमें फ्रीक्वेंसी पूछी है, कोई बात नहीं। एच न्यू नॉट क्या है? Minimum energy required to remove one mole of electron. तो एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होगी, उसमें डिवाइड कर दो एवोगाड्रो नंबर का, तो आपको एक इलेक्ट्रॉन के लिए आ जाएगी। अब एक इलेक्ट्रॉन के लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, nu naught is equal to ये जो टोटल एनर्जी है अपॉन ये प्लैंक्स का कांस्टेंट। कैसे? क्योंकि E is equal to H nu होता है ना, तो न्यू क्या हो जाएगा, nu is equal to E upon H. Okay, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी आ गई आपकी three point seven eight into ten power fourteen per second या हर्ट्ज। इतनी फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की लाइट आपको रिक्वायर्ड थी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। बाकी जो है वो इलेक्ट्रॉन काइनेटिक एनर्जी के आ, को लेके एमिट हो गए। ओके, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है ये।